जो बीच का डिस्टेंस है ना, वो आज बिल्कुल जीरो हो चुका है, क्योंकि वो रजिस्टर करना है फर्म के लिए, फर्म एस्टेब्लिशमेंट सर्टिफिकेट लेना है, फर्म के लिए जीएसटी नंबर लेना है, firm steel export promotion council of India, readymade garment export promotion council of India. Bharat सरकार ने business करने के लिए, कहते हैं ना कि मैं कितने दिन में कर सकता हूं, आप एक दिन में कर सकते हैं अगर आपके पास। दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, काफी सारे लोग हमारे ऑफिस में कॉल करके बात कर रहे हैं कि सर इंपोर्ट Export पे वीडियो बनाओ, इंपोर्ट Export की जानकारी चाहिए, बायर कैसे ढूंढें, इंपोर्ट Export की शुरुआत कैसे करें, पेमेंट के बारे में कैसे समझें। अरे भाई, मैं मतलब आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के वैसे खुशी तो बहुत होती है, पर सुन के आश्चर्य होता है कि यार इनमें से 90% लोग समझने के बाद भी इंपोर्ट Export शुरू ही नहीं करते। तो आज मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि आप import Export क्यों नहीं कर रहे हैं, उसके पीछे कारण क्या है। उसके पीछे कारण है जानकारी का अभाव। आपको ये लगता है कि यार मैं डोमेस्टिक टेरिटरी में काम कर रहा हूँ, मेरा जो जोन है बहुत छोटा है। मान लीजिए आप दिल्ली में हैं, पंजाब में हैं, हरियाणा में हैं, राजस्थान में, यूपी में हैं, किसी एक छोटे डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहे हैं, अभी तो मेरे डिस्ट्रिक्ट में ही पहुँच नहीं है तो मैं बाहर कैसे काम करूँगा। तो import Export आप क्यों नहीं कर रहे हैं ये समझना बहुत जरूरी है। डॉक्यूमेंटेशन क्या है, प्रोसेस क्या है, सिस्टम क्या है, बायर कैसे ढूंढना है, बायर ढूंढने के बाद माल कैसे भेजना है, माल भेजने के बाद पेमेंट की सिक्योरिटी कैसे करनी है, वो सारे वीडियोस मैंने पहले से बना के दिए हुए हैं। आपको ज़रूरत है पहले अपने माइंड सेट को इस बात को लेकर तैयार करने की कि भाई मुझे इंपोर्ट Export क्यों करना है, क्या ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं पहला स्टेप नहीं ले पा रहा हूं। तो सबसे पहले एक बात को समझ लेते हैं। हम बात करते हैं इंपोर्ट एंड Export के बारे में। हम इंपोर्ट Export शुरू करना चाहते हैं तो इंपोर्ट की बात छोड़ते हैं, क्योंकि माल खरीदना दुनिया का सबसे आसान काम है। चाहे आप अपनी डोमेस्टिक मार्केट से खरीद लो, चाहे आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से खरीद लो, इंपोर्टर से खरीद लो, या डायरेक्ट इंपोर्ट करना शुरू कर दो, वो एक अलग मैटर है, उस पर बाद में बात करेंगे। बात करते हैं Export, क्योंकि दुनिया का सबसे मुश्किल काम प्रोडक्ट बेचना है। अब आप Export क्यों नहीं कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। और उसके पीछे कारण क्या है कि आपको ऐसा लगता है कि जब विदेश व्यापार करूंगा ना तो पता नहीं कैसे ट्रांजैक्शन होगी, माल कैसे जाएगा, बायर कैसे मिलेगा, पता नहीं क्या क्या कड़क डॉक्यूमेंटेशन होगा। तो मेरी बात समझ लो, भारत सरकार ने ना इंपोर्ट Export को लेकर एक business का सिस्टम प्लान बनाया हुआ है, क्योंकि हमारे देश में दूसरे देश के नियम कानून नहीं चलते और दूसरे देश में हमारे देश के नियम कानून नहीं चलते, तो दोनों देशों के बीच में ना trade एग्रीमेंट होता है। और आपके माइंड का एक ऑब्स्टेकल क्या है कि माल बनाने के बाद अभी मैं अपने जिले में नहीं बेच पा रहा हूं तो अपनी पूरी सिटी की बात बहुत दूर है, पूरी सिटी में नहीं बेच पा रहा हूं तो पूरे भारतवर्ष की बात दूर है, और पूरे भारत में ही नहीं बेच पा रहा हूं तो विदेश में कैसे बेचूं। तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि अभी आप कहाँ बेच रहे हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि भविष्य में आप कहाँ बेचना चाहते हैं। इस बात को ना थोड़ा डीपली समझ लेते हैं, और डीपली समझने के लिए मान लीजिए आपकी एक फैक्ट्री है ए स्थान पर, ये आपकी फैक्ट्री है, या आपकी शॉप है, या आपका सेल्स डिपो है, जहां से आप मटेरियल बेचते हैं। अब अमूमन क्या होता है कि किसी भी प्रोडक्ट को बेचने के लिए दो तरीके होते हैं ज़्यादातर, कि भाई बायर, जो ये बायर है ये आपकी शॉप पर आता है, आपकी सर्विस सेंटर पर आता है, आपके शोरूम पर आता है, आपकी फैक्ट्री पर आता है, आपका प्रोडक्ट देखता है, क्वालिटी देखता है, सर्विस देखता है और मटेरियल आपसे खरीद लेता है। दूसरा क्या होता है कि आप अपना प्रोडक्ट सैंपल लेके अपने बायर के पास में जाते हैं, उसको सब कुछ दिखाते हैं, सब कुछ समझाते हैं और वो प्रोडक्ट खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। अब आपको लगता है क्योंकि ये हमारा भारत देश है और उसमें भी एक छोटी सी टेरिटरी में आप काम कर रहे हैं तो ये बहुत आसान है। आपको लगता है कि सात समुंदर पार इस विदेश में बैठा हुआ किसी अलग कंट्री में, अलग कंट्री के अलग मतलब शहर में मैं इस आदमी तक कैसे कांटेक्ट करूंगा। तो पहले ना मैं इस बात को यहीं से क्लियर करता हूं कि अगर मान लीजिए आप अपनी शॉप से, अपने शोरूम से, अपने गोडाउन से या अपनी फैक्ट्री से एक बायर को कांटेक्ट करते हैं और बायर आपसे एक बात कहता है, वो कुछ भी कारण हो सकता है। बायर मान लो आपसे ये कहता है कि भाई मैं आने जाने में सक्षम नहीं हूं तो मैं आपके यहाँ नहीं आ सकता। या बायर कहता है कि भाई मुझे इस प्रोडक्ट की ना इतनी क्वांटिटी चाहिए जितनी आपकी फैक्ट्री में बनती है। आपने कहा जी मैं तो एक हज़ार पीस बनाता हूँ, उसने कहा एक हज़ार के एक हज़ार पीस मुझे चाहिए। समझो बायर बहुत बड़ा है। अब जब बायर बड़ा है तो वो आपके पास आके डील करने वाला नहीं है और आप उससे टाइम मांगते हो कि भाई मैं आपके से मिलना चाहता हूँ सर, मुझे अपॉइंटमेंट दे दो। वो कहता है मेरे पास टाइम नहीं है, सारी डिटेल भेज दो। फाइन। तो इस केस में क्या होता है कि अब आप बायर को ना मिल सकते हैं, ना उससे बात कर सकते हैं, ना उसको देख सकते हैं। फाइन। आपने बायर को क्या किया, एक पूरा का पूरा प्रोजेक्ट बनाकर मेल किया, उसने मेल चेक किया, आपको ऑर्डर प्लेस कर दिया। अब आपने क्या किया, अपनी शॉप से या अपने गोडाउन से, अपनी फैक्ट्री जहां भी आप काम कर रहे हैं वहां से आपने मटेरियल सारा पैक किया और मटेरियल क्या किया, डिस्पैच। डिस्पैच किसको किया, इस बायर को। क्योंकि आपके माइंड में ऑब्स्टेकल था कि ये तो मेरी टेरिटरी है, यहां तो मैं माल भेज सकता हूं। एक बात बताओ, अगर ये डिस्टेंस सिर्फ 100 मीटर होता तो क्या वो 1000 पीस आप अपने सर पे ढोकर रख के आते, दे के आते? नहीं ना। या ये डिस्टेंस 10 किलोमीटर होता, या ये डिस्टेंस 100 किलोमीटर होता, या ये डिस्टेंस 500 किलोमीटर होता, या ये डिस्टेंस 1000 किलोमीटर होता, तब भी आपके यहां से बायर के यहां तक पहुंचने का जो बीच का सारा काम है ना, ये किसका होता, ट्रांसपोर्टर का। कहने का मतलब जहां पर आप काम कर रहे हैं वहां से अगली गली में भी माल बेचना है और भेजना है तो आप किसका इस्तेमाल करेंगे, ट्रांसपोर्टर का। तो आपके माइंड में जो ऑब्स्टेकल है ना, वो सिर्फ ऑब्स्टेकल ये डिस्टेंस है, जिस डिस्टेंस का आपके ऊपर कोई प्रभाव नहीं है। आपने माल बनाना है और बायर को माल देना है, बीच का सारा डिस्टेंस कवर करने वाला कौन है, ट्रांसपोर्टर। अगर ये बात आपको क्लियर है तो चाहे आप अपने जिले में कहीं भी माल बेच लो, अपने राज्य में कहीं भी माल बेच लो, पूरे भारतवर्ष में कहीं भी माल बेच लो, क्योंकि बीच का ये डिस्टेंस चाहे एक मीटर हो, चाहे <clears throat> एक हजार किलोमीटर हो, इसको कवर करने वाला कौन है? इसको कवर करने वाला है ट्रांसपोर्टर। तो आपके लिए ये जो सारा डिस्टेंस है वो बिल्कुल एक तरह से नील हो जाता है। आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि डिस्टेंस कितना है। जब ये माइंडसेट आपका तैयार होगा ना, तो चाहे ये डिस्टेंस हजार किलोमीटर हो या दस हजार किलोमीटर हो, आपने माल बनाना है, बायर को यहां पर बैठे हुए दूसरे देश में माल खरीदना है, यहां से लेकर यहां तक के बीच का जो डिस्टेंस है वो कौन कवर करेगा? ट्रांसपोर्टर। ये बात क्लियर? आपके पड़ोस का बायर भी आपके पास आने के लिए तैयार नहीं है, आपकी शॉप पर नहीं आना चाहता और आपको बुलाना नहीं चाहता, तब भी आप वही सिस्टम अपनाते हैं जो सिस्टम यहां से बैठे दस हजार किलोमीटर दूर के व्यक्ति के लिए अपनाना है। और वो क्या है? सही तरीके से कम्युनिकेशन करना, अपने प्रोडक्ट, उसकी पूरी जानकारी, उसके सैंपल या उसका कैटलॉग, उसका ब्रोशर, उसकी वीडियो, उसका कंटेंट सारा अपने बायर तक पहुंचाना मेल के थ्रू या आपने कुरियर के थ्रू। अब वही बात कुरियर पर लागू होती है कि आपने कहा जी मैंने सैंपल भेजा था, तो सैंपल भेजा यहां से सिर्फ सौ मीटर दूर था, तो आपने ऊबर बाइक वाले से भेज दिया, या आपने और बहुत सारी ऐप हैं, लाला मूव से भेज दिया, या आपने और कौन-कौन सी ऐप्स हैं, आप मुझे कमेंट में लिख के बताओ कि कौन-कौन सी ऐप्स हैं जो छोटे डिस्टेंस के लिए आपका मेटल डिस्ट्रीब्यूशन में आसानी से भेज देती है, या आपने फेडेक्स से कुरियर कर दिया। तो भाई आपको क्या फ़र्क पड़ता है कि ये डिस्टेंस सौ सौ मीटर था या दस हज़ार किलोमीटर था। जब आपका बायर बोल रहा है कि जो रास्ते का पैसा है, ट्रांसपोर्ट का पैसा है, वो मैं देने के लिए तैयार हूँ, तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो आपके सौ मीटर दूर बैठा है या आप ही की गली में बैठा है या आपसे दस हज़ार किलोमीटर दूर बैठा है। इसका मतलब आपके माइंड का ऑब्स्टेकल जो बीच का डिस्टेंस है ना, वो आज बिल्कुल ज़ीरो हो चुका है, क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में जो व्यक्ति इंटरनेट से जुड़ा हुआ है वो कभी भी कहीं भी कोई भी इंफॉर्मेशन आसानी से देख सकता है। आप भी देखते हैं ना, अभी कोई न्यूज़ आ गई थाईलैंड की, कभी न्यूज़ आ गई जर्मनी की, कभी न्यूज़ आ गई जहाँ युद्ध हो रहा है वहाँ की, कभी पाकिस्तान की, तो आपका माइंड भी तो क्विक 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 करके अलग अलग देशों में घूम रहा है। तो आप आसानी से विदेश व्यापार कर सकते हैं। ज़रूरत और सिस्टम को समझने की। अब इस विषय में हम बात करते हैं कि हमारा जो देश है, ये कंट्री ए है और ये कंट्री बी है। इस कंट्री के अपने रूल एंड रेगुलेशन है trade को लेकर। जैसे जीएसटी अलग है, हर जगह जीएसटी सेम नहीं होता, इंपोर्ट ड्यूटी अलग है, Export ड्यूटी अलग है, कस्टम के तरीके अलग हैं, मटेरियल भेजने के जो लाइसेंसिंग के प्रोसेस हैं वो बिल्कुल अलग है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपनी कंपनी को आपकी कंट्री के हिसाब से सिस्टमेटिक डॉक्यूमेंट्स के लिए तैयार करना है। और सिस्टमेटिक डॉक्यूमेंट्स के लिए क्या तैयारी करनी है, उसकी पूरी डिटेल्ड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी कि भाई क्या डॉक्यूमेंटेशन, क्या प्रोसेस है। प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है कि लोग मजे के लिए वीडियो देखते हैं कि यार देखते हैं इंपोर्ट Export में क्या होगा। अभी इसका थंबनेल बना था ना बढ़िया सा, कि बिना इन्वेस्टमेंट के इंपोर्ट Export में कमाओ हज़ार करोड़ रुपए, तो आपको बड़ा मजा आने वाला है। और देखते हैं हज़ार करोड़ कैसे कमाएंगे। फ्रेंड्स, काम सिस्टमेटिक तरीके से करना होगा। अब आपको क्या करना है, आपको डॉक्यूमेंटेशन करना है। जैसे आपकी, मैं कुछ एग्जाम्पल बता रहा हूँ, फुल डिटेल video आपको मिलने वाली डिस्क्रिप्शन में। एग्जाम्पल में क्या, जैसे मान लो आपको अपनी फर्म को रजिस्टर करना है, फर्म के लिए फर्म एस्टेब्लिशमेंट सर्टिफिकेट लेना है, फर्म के लिए जीएसटी नंबर लेना है, फर्म का पैन कार्ड आपका होना चाहिए या आपका पर्सनल पैन कार्ड जो आपके सोल प्रोप्राइटरशिप के साथ लगता है, अगर कंपनी है तो इंडिविजुअल अलग आपका पैन कार्ड होता है। फिर उसके बाद में आपको आईईसी import export कोड के लिए अप्लाई करना है। उसके बाद import export कोड आपको मिल जाएगा, लाइसेंस मिल जाएगा, डीजीएफटी की साइट पर जा सकते हैं, डिटेल आपको मिल जाएगी पूरी video में। मैं तो आपके माइंड को तैयार कर रहा हूं कि डॉक्यूमेंटेशन क्या करना है। तो आपने सारा डॉक्यूमेंटेशन तैयार कर लिया। उसके बाद export promotion council of India, उसकी मेंबरशिप ले लेनी है। तो वहां से क्या होगा कि आपकी trade, आपकी इंडस्ट्री से संबंधित लोग जो विदेशों में बैठे हुए हैं, उसकी जानकारी आपके पास आने लग जाएगी। भाई कहते हैं ना कि आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर जिस तरह की रील देखते हैं उसी तरह की रिकमेंडेशन video आती हैं। आप कहते हो और मैं देखता हूँ सिर्फ फनी वीडियोज ही आती हैं, क्योंकि आप देखते ही फनी वीडियोज हैं। एआई का टूल इतना एडवांस हो चुका है कि वो समझ जाता है कि मेरा बायर, मेरा यूजर क्या देखना चाहता है, है ना। मान लीजिए आप मोटिवेशनल वीडियोस देखते हैं तो मोटिवेशनल वीडियोस ही आएंगी, business video देखते हैं तो business वीडियोस ही आएंगी, बेकार की बकवास देखते हो तो वही आपके पास आएंगी। तो जब एआई ये बात समझ गया कि आपका कौन सा कंटेंट कौन व्यक्ति कैसे देखने वाला है, तो यहाँ पर जो export promotion council of India है वो भी एक तरह का एआई है। आप एआई मत समझना कि वो तो यार कोई सॉफ्टवेयर है, वो भी एआई की तरह ही काम करता है कि आपका क्या प्रोडक्ट है, आपके प्रोडक्ट किस कंट्री में है, तो किस कंट्री में आपके प्रोडक्ट कैसे जाने चाहिए और कौन-कौन से आपके प्रोडक्ट के बायर हैं। मतलब इंडस्ट्री का export प्रमोशन काउंसिल बना हुआ होता है। जैसे हमारी स्टील इंडस्ट्री है तो export promotion council of India steel, तो वो स्टील में है, या steel export promotion council of India, readymade garment export promotion council of India. Bharat सरकार ने business करने के लिए, विदेश व्यापार करने के लिए बहुत बढ़िया सिस्टम बनाया है। अब प्रॉब्लम क्या आपको लगता है कि हर आदमी आपके द्वार पर आकर मत्था टेक के जाए? आप अगर सही तरीके से चीज़ों को स्टडी करेंगे तो सब कुछ बहुत आसान है। मैंने खुद यार ऐसे इस तरह से इंपोर्ट Export शुरू किया और मैं कभी भी ऐसे विषय पर बात ही नहीं करता, इसका प्रैक्टिकल मैं अपनी लाइफ में ना किया हो। छोटी सी फर्म से ज्ञान ओवरसीज, ज्ञान ओवरसीज से import export company, import export company से मेटास ओवरसीज लिमिटेड बनी। आज हम पूरे हिंदुस्तान के लगभग सभी राज्यों में अपना मटेरियल डिस्पैच करते हैं और हम लोग विदेश में भी Export करते हैं। तो वो केवल तभी संभव हो पाया जब हमने सिस्टमेटिक तरीके से काम किया। तो वो सारे डॉक्यूमेंटेशन की डिटेल आपको मिल जाएगी। तो आपने डॉक्यूमेंटेशन कर लिया। कहते हैं ना कि मैं कितने दिन में कर सकता हूँ, आप एक दिन में कर सकते हैं अगर आपके पास बायर हो तो। प्रश्न का खड़ा होता है, बायर हो तो। मैं कहता हूं आपके पास बायर है और बायर कहता है मेरे को मटेरियल भेज दो, पर आपके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है। इसको वाइसा वर्सा सोचो ना कि आपके पास एक प्रोडक्ट है और उसका मार्केट में बायर भी है, लेकिन आपके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है। तो पहला स्टेप क्या हुआ, डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करना, लाइसेंस कंप्लीट करना। कहते हैं ना कि युद्ध होने से पहले युद्ध की तैयारी करके रखना यदि ऐसा है तो युद्ध लड़ना आसान है, पर युद्ध घोषित हो जाने के बाद युद्ध की तैयारी करेंगे तो आपकी हार निश्चित है। इसीलिए ठीक समय पर अपने डॉक्यूमेंटेशन को कंप्लीट करें। दूसरा प्रश्न उठता है, जो ये बीच का डिस्टेंस है ना, ये कौन कवर करेगा? लोकल trade में क्या होता है, ट्रांसपोर्टर कवर कर देता है। जैसे ट्रक टेंपू वाली ऑर्गेनाइजेशन हो गई, या कुरियर services वाले हो गए, या डिस्पैच करने वाले जो बीच में एजेंट्स होते हैं वो हो गए। तो यहाँ भी यही सिस्टम है। आपको कोई फर्क नहीं पड़ता कि ए कंपनी ने माल बनाया और बी कंट्री में किसी एक्स बंदे को बेचा, इसके पास माल पहुंचना चाहिए, बीस की रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसपोर्टर की है। अब ये ट्रांसपोर्टर कौन है? ये है आईसीडी, इनलैंड कंटेनर डिपो या पोर्ट, मतलब जहां से आपका मटेरियल शिप पर लोड होके उस देश में पहुंच जाएगा। आईसीडी का मतलब और पोर्ट का मतलब लगभग एक जैसा है, पर मैं समझा देता हूं डिफरेंस क्या है। आईसीडी का मतलब होता है इनलैंड कंटेनर डिपो। अब देखो, भारतवर्ष के सारे राज्यों के आसपास समुद्र तो लगता नहीं है कि वहां पर सीधा पोर्ट है, आपका जहाज वहीं खड़ा हुआ है, माल लादा और सीधा वहां चला गया। तो जहां जहां पर ड्राई एरिया है, मतलब जिसके आसपास समुद्री एरिया नहीं आता, जैसे दिल्ली है, ठीक है ना, यूपी है, राजस्थान है, तो यहाँ ड्राई एरिया है सारा ये, तो यहाँ पर कोई समुद्री पोर्ट नहीं आता, तो वहां मैंने आईसीडी, इनलैंड कंटेनर डिपो, आपका मेटेरियल कंटेनर में लोड हुआ और लोड होने के बाद पहुंच गया कहाँ, आईसीडी। आईसीडी में हजारों ट्रक हैं जहां पर सारे कंटेनर इकट्ठे हुए और सीधा पहुंचे कहां पर, पोर्ट पर, और पोर्ट पर वो माल शिप पे लादा और भेज दिया। तो अब बताओ इसमें आपकी इन्वॉल्वमेंट कहां से आ गई? आपने माल बनाया, डॉक्यूमेंट तैयार किए, रिक्शे में, ट्रक में, टेम्पू में या कंटेनर में लोड करके आईसीडी भेज दिया। अरे जैसे मान लीजिए मैं दिल्ली में हूं, तो दिल्ली में यहां से माल लोड करके कीर्ति नगर भेजा, वैसे यहां से माल लोड करके तुगलकाबाद भेजा, वैसे यहां से माल लोड करके आजादपुर भेजा, वैसे माल लोड करके मैंने साउथ दिल्ली भेजा। भेजते हैं ना इसी तरह से मटेरियल। आपकी फैक्ट्री या सॉर्टअप सेटअप जहां पर है वहां से उठा के उस जगह भेज दिया जहां पर से वो मटेरियल या तो कंज्यूमर पे पहुंच जाए या आगे चला जाए। या चलो इस बात को दूसरे तरीके से बता देता हूं, आपका जो कुरियर करने वाला वो कहता है जी आप क्या नहीं आएंगे, तो आप क्या करेंगे, माल उठाएंगे कुरियर वाले क्या भेज देंगे। अब कुरियर वाला जाने और वो डेस्टिनेशन कहां पर है वो ढूंढेगा, इंश्योरेंस है तो कभी माल खराब होगा तो इंश्योरेंस कवर कर देगा, आपकी टेंशन खत्म। मतलब आपको कुरियर वाले तक पहुंचना है या तो, या ट्रांसपोर्टर को अपने द्वार पर बुलाना है, या ट्रांसपोर्टर तक पहुंचना है। अब ये बीच का डिस्टेंस है वो कौन करेगा, आईसीडी और पोर्ट करेगा। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसके लिए भी बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है। वो अच्छा सिस्टम क्या है, आईसीडी और पोर्ट पर काम करने के लिए CHA, custom house agent appoint कर दिए हैं। आपको कोई काम नहीं आता, आप माल बनाओ, बायर ने आपको ऑर्डर प्लेस किया, पेमेंट आपको किया, आपने माल बनाया, एक ट्रक बुलाया, उसमें माल लोड किया, सी एच ए हायर किया, उससे कहा भाई डॉक्यूमेंटेशन मेरे सारे तैयार कर और मेरा माल यहाँ से उठा के या तो आईसीडी या पोर्ट पर भेज दे। जैसे ही आपने अपना मेटल आईसीडी या पोर्ट पर भेजा, अब पोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे आपके यहाँ से निकलने के बाद ट्रांसपोर्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, वैसे ही आपके यहाँ से मेटल निकलने के बाद पोर्ट की या आईसीडी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस देश में माल भेजने की, और वहाँ के बंदे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वहाँ रिसीव कर लेने की, ठीक है ना। तो ये सारा डिस्टेंस किसने कवर कर दिया? वो आईसीडी ने कर दिया, पोर्ट ने कर दिया, सीएचए ने कर दिया, गवर्नमेंट ने इतना अच्छा सिस्टम बनाया हुआ है। कई बार तो आपको पता ही नहीं होता कि जो माल आप बेच रहे हैं, जितने का प्रॉफिट आप कमाते हैं उतना गवर्नमेंट सब्सिडी भी दे रही है, वो भी आपका एक्स्ट्रा प्रॉफिट है। या जितना जीएसटी आप पे करते वो सारा जीएसटी आपका रीइम्बर्स हो जाएगा। अट्ठारह परसेंट का जीएसटी है, किसी पर अट्ठाईस का है, किसी पर पाँच का है, किसी पर बारह का है, टोटल जीएसटी आपको वापस आ जाएगा। तो वो भी तो एक तरह का प्रॉफिट ही है आपका। अगर बायर इंटेलिजेंट है तो उसमें से भी शेयर मांग लेगा कि अठारह परसेंट जीएसटी वापस आएगा, सर कितना परसेंट डिस्काउंट करोगे एक्स्ट्रा। तो ये स्मार्टनेस का गेम है। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि आपके पास आप ए सेलर हैं और एक बायर है, बस उसका नाम ही तो इंपोर्टर या एक्सपोर्टर है यार। अपनी कंट्री में बैठ के वो इंपोर्टर है, आप यहाँ से बोल रहे हैं तो आप एक्सपोर्टर हैं और वो आपका बायर है। तो डोमेस्टिक trade में भी तो ये होता है, आप बेचने वाले हैं सेलर हैं और वो खरीदने वाला बायर है। तो ये काम तो किसने संभाल लिया? इन ऑर्गेनाइजेशन ने संभाल लिया। अब आपको काम क्या करना है, आपके पास अच्छा प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को यहाँ भेजने वाली जिम्मेदारी बीच के लोगों की है। आपकी जिम्मेदारी क्या है? उस बायर तक पहुँचने की। अब जरूरी थोड़ी है कि आप डोमेस्टिक trade में अपनी शॉप से उठते हैं, जाते हैं, तब जाके अपने बायर को सैंपल दिखाते हैं या बायर आपके यहाँ आता है तभी डील होती है। मान लीजिए आपके business का आकार बड़ा है, आप लाख प्रोडक्ट बनाते हैं और किसी ने बीस पीस मांगे हैं, आप तो उठ के जाएँगे नहीं, नहीं जाएँगे ना यार, बीस पीस के लिए कौन जाए। तो क्या करेंगे आप? या आप बायर को कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपके पास बायर नहीं है, तो आप क्या करेंगे? आप लोकल trade में एडवर्टीजमेंट करेंगे। कैसे? आप वहाँ लीफलेट बंटवाएँगे, पैम्पलेट बंटवाएँगे, न्यूज़पेपर ऐड चलाएँगे, या किसी एजेंट को कांटेक्ट करेंगे, या इस तरह के इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे, कहीं पर ब्रांडिंग करेंगे, कहीं से प्रमोशन करेंगे, ताकि कस्टमर आपकी एडवर्टीजमेंट को देखे और आपको कांटेक्ट करे। कहाँ? आप अपने लोकल एरिया में ही। मान लो मैं दिल्ली में हूँ तो दिल्ली में एडवर्टीजमेंट करे जा रहा हूँ, करे जा रहा हूँ, ताकि दिल्ली का बायर मुझे कॉन्टैक्ट करे। लेकिन अगर मेरा माइंडसेट खुला हो गया और मैंने ये बात सोच ली कि दिल्ली का ही बायर क्यों, पूरे हिंदुस्तान का कहीं भी मेरे से बायर मटेरियल ले सकता है, तो मैं एडवर्टीजमेंट कहाँ करूंगा? ऑल इंडिया। अब मान लीजिए मेरे को ये विश्वास हो गया कि बीच का सारा हिस्सा कवर करने वाले लोग ऑलरेडी हैं, मुझे तो बायर चाहिए, वो कहीं भी बैठा हो, पूरे विश्व में कहीं बैठा हो, तो मुझे एडवर्टीजमेंट कहाँ करनी है? विश्व में वो जहां बैठा है। मुझे पता लगा मेरे प्रोडक्ट को खरीदने वाला व्यक्ति अफगानिस्तान में मिलेगा, तो मैंने क्या किया, अब मैं अफगानिस्तान में जाकर एडवर्टीजमेंट क्यों ऐसे करूंगा? आज तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का युग है। आपने सीधा फेसबुक कैंपेन चलाया और एरिया टेरिटरी डाला अफगानिस्तान। तो आपने अपना एडवर्टीजमेंट डायरेक्ट अपने बायर को उसकी कंट्री के उस राज्य में, उस शहर में दिखाया जहां पर वो बैठा हुआ है। उसको भी पता है कि इंटरनेशनल trade में टेरिटरी की कोई बाउंडेशन ही नहीं है। माल बेचने वाला और खरीदने वाला मिल जाए तो बीच का काम संभालने वाले सारे लोग हैं। तो इसने क्या किया, एडवर्टीजमेंट देखा, कॉन्टैक्ट किया। अब आपको सैंपल भेजना है तो फिर वही बात, सैंपल कैसे भेजूंगा यार, भाई वो फेडेक्स भेजेगा, पैसे लेगा अपने। बायर बोलता है कि ठीक है मैं तो सैंपल के पैसे भी दूंगा और मंगाने के पैसे हैं वो भी दूंगा, अगर वो आपके प्रोडक्ट, आपकी क्वालिटी में कुछ यूनिकनेस है। अरे कॉमन प्रोडक्ट बिक रहे हैं यार, हमारे गांव में प्याज उग रही है, भिंडी उग रही है, मिर्ची उग रही है, हल्दी उग रही है, और वो सब कहाँ जा रही है, Export हो रही है। और जो बेचारा गरीब किसान है वो वहीं के वहीं बेच रहा है, इसको नॉलेज नहीं है। जो पढ़ा लिखा समृद्ध किसान है वो सारा मटेरियल बनाता है, बायर को कॉन्टैक्ट करता है और माल भेजने का काम कौन करता है, C H A, port, I C D। System क्या है, डॉक्यूमेंट तैयार किए हुए हैं। बायर कैसे ढूंढा, ऑनलाइन तरीके से ढूंढा, या chamber of commerce, chamber of industry, chamber of import export की मेंबरशिप ले ली तो वहां से डेटा मिला, कॉल की, बात की, मेल की, प्रपोजल भेजा। जो भी बात मैं आपको बता रहा हूं ना, प्रैक्टिकली अपनी कंपनी में एज इट इज इंप्लीमेंट करता हूं। सिर्फ अंतर क्या है कि मेरे माइंड का जो ऑब्स्टेकल था मेरे दिमाग में कि भाई मैं यहां पर हूं, बायर मेरा जो है वो जम्मू कश्मीर में है, तो मुझे समझ में आया बीच का डिस्टेंस, ट्रैवलिंग डिस्टेंस, वो कौन कवर करेगा, ट्रैवलर या ट्रांसपोर्टर। तो जम्मू कश्मीर में बैठा हो चाहे वो यूएस यूके में बैठा हो, तो वो ऑब्स्टेकल खत्म हो गया और हमने Export करना शुरू कर दिया। आपको जान के आश्चर्य होगा, इतना ईजी सिस्टम है। डोमेस्टिक trade में तो पैसा डूब जाए ना तो आप गले में हाथ डाल के पैसा नहीं निकाल सकते किसी के, प्यार से मांगते रहेंगे तो भी आपको पता लगेगा कि लास्ट में व्यापार में आप देखेंगे तो बहुत सारा बैड डेट हो गया। लेकिन इंटरनेशनल trade में दो देशों के, यहां व्यापार आपका नहीं है, इंडिया का व्यापार मान लीजिए अफगानिस्तान से है तो दो देशों के बीच में व्यापार है, तो दो देशों के बीच में trade एग्रीमेंट है, उसी के आधार पर trade होगा। बस आपको नियम पता होना जरूरी है कि मेरा पेमेंट शेड्यूल क्या होगा, पेमेंट की गारंटी क्या होगी, प्रोडक्ट का इंश्योरेंस कैसे होगा। जब सारी चीजें सिस्टमेटिक तरीके से समझेंगे ना तो सब समझ में आता जाएगा। और वैसे भी यार, अगर आपको इंडिया के किसी भी राज्य से अगर ऑर्डर आया हो तो आपके माइंड पे ये प्रेशर नहीं आया होगा, यार ये तो वहाँ का ऑर्डर है, जयपुर का भेजूंगा कैसे। तो आपने तुरंत ऑर्डर पकड़ा होगा कि यार जो रास्ते का काम है, जब ट्रांस जब मेरा बायर किराया देने के लिए तैयार है तो मैं क्यों टेंशन लूँ, और उसको वहाँ भेजने की रिस्पॉन्सिबिलिटी पैसे लेके ट्रांसपोर्टर झेलने के लिए तैयार है तो मैं क्यों टेंशन लूँ, और जब बायर मुझे एडवांस दे रहा है, पैसा डूबेगा ही नहीं, तो मैं क्यों टेंशन लूँ। तो भैया इंटरनेशनल trade में किस बात की टेंशन आप ले रहे हैं?
हर पैसे को सिक्योर करने का एक सिस्टम है। आपका पैसा इंश्योर भी हो जाता है, आपका पैसा एलसी पर, लेटर ऑफ क्रेडिट पर भी हो जाता है, जिसकी गारंटी आपको आपका बैंक देता है। आपका बैंक गारंटी देता है कि कोई दिक्कत नहीं है, माल भेजो, पैसा वो दे या ना दे, 90 डेज में हम आपको देंगे। तो ज़रूरत है सिस्टमेटिक तरीके को सीखने की, समझने की, इंप्लीमेंट करने की। ये नहीं कि हाँ भाई वीडियो देख ली, मज़ा नहीं आया, मज़े के लिए देख रहे हो क्या इंपोर्ट Export की वीडियो? ये कोई मतलब हॉरर मूवी है क्या या <laughs> मूवी है क्या जो मज़े के लिए देखनी है? तो ये तो है इंफॉर्मेटिव वीडियो। इंफॉर्मेशन लेने के बाद अगर आप उसको इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो वो जीरो है। इंफॉर्मेशन तो आपके चारों तरफ भरी पड़ी है, गूगल पे जो चीज़ लिखोगे वो सामने आ जाएगी, पर क्या आप सब कुछ चीज़ें देखते हैं? नहीं ना। और हर चीज़ देखने के बाद आप इंप्लीमेंट भी नहीं करते हैं। तो ये गलती है आपकी कि आप चीज़ों को समझ रहे हैं, देख रहे हैं, सीख रहे हैं, लेकिन इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। बायर ढूंढो तो सही यार, सिर्फ पाँच सौ रुपये लगा के देखो ना, किसी कंट्री में, किसी सिटी में एडवर्टीजमेंट लगाओ, डोमेस्टिक trade करो या इंटरनेशनल trade करो, सब कुछ संभव है। मैंने हाउस्टन टेक्सास यूएसए में एक ऐड लगाया था, पाँच सौ रुपये पर डे का, सात दिन ऐड चलाया, जीरो रिस्पॉन्स, पैंतीस सौ रुपये प्लस जीएसटी खत्म। मैंने कहा इतना तो रिस्क ले सकते हैं, चल एक दिन और चलाते हैं। चांस की बात है, मैंने एक दिन और ऐड चलाया और एक बायर ने मुझे कांटेक्ट किया। उस बायर का बंगलो वहाँ बन रहा था और वो चाहता था कि भाई किचन जो मैं लगाऊं वो इंडिया की लगाऊं, क्योंकि वो इंडियन था। उसने कहा नहीं यार किचन मेरे देश का होना चाहिए, क्योंकि उनको पता है कि हम कुकिंग कैसे करते हैं। मतलब उसकी बात बाद में उसने अपने मन की बात बताई मुझे, तो उसने मुझे प्रपोजल भेजा कि भाई ये मेरा फ्लोर प्लान है, इसके अकॉर्डिंग किचन बनना है। हमने उनको डिज़ाइन बनाकर भेजा, उसको डिज़ाइन पसंद आया, हमने कॉस्टिंग भेजी, उसने बार्गेनिंग की। ऐसे नहीं इंटरनेशनल trade में बार्गेनिंग नहीं होती, बार्गेनिंग भी होती है। बार्गेनिंग हुई, प्राइस सेट हुआ, उसने मुझे एडवांस भेजा, मैंने प्रोडक्शन किया और सारा माल उठा के सी एच, मुझे कुछ नॉलेज नहीं थी तो मैंने सी एच ए को बुलाया। मैंने कहा भाई ये माल जाना है, तरीका क्या है? तो उन्होंने कहा packaging material, list of material, B O Q, bill of quantity, container का स्पेस, उसका रेंट, उसका इंश्योरेंस और आपका जीएसटी नंबर, आपका import export कोड, ये सब कुछ लगेगा। तो सारे डॉक्यूमेंटेशन उसने मुझे तैयार कराए। तो जब पहली बार मेरी गाड़ी लोड होके जा रही थी तो मुझे एहसास ही नहीं हुआ कि Export हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो मेरा नॉर्मल ट्रांसपोर्टर था उसी को मैंने फ़ोन किया, उसने अपना ट्रक भेजा, उसके ट्रक में लोड किया, वहाँ से मेटल आईसीडी पहुँच गया। और कुछ दिन बाद मुझे कॉल आया, हाँ सर आपका मेटल रिसीव हो गया, we are very thankful to you. तो और बाद में जब वो बायर मेरा इंडिया आया तो उसके बाद हमारे शोरूम पर आया, मेरे साथ एक वो फिटनेस फ्रीक था, तो फिटनेस का एक वीडियो उसने मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरे साथ शूट किया। तो कई बार आपका नेटवर्क अच्छा बन जाता है, रिलेशन अच्छा बन जाता है, फिर वो बायर रेकरिंग आपको ऑर्डर देता रहता है। लेकिन बी टू बी business में तो वैसे ही रेकरिंग ऑर्डर आपको आता है। तो ज़रूरत क्या है, सिस्टम को समझ के इंप्लीमेंट करने की। कोई प्रॉब्लम हो आप मेरी टीम को कांटेक्ट करें, मेरी टीम आपको गाइड करेगी, बताएगी क्या कैसे होगा, कब होगा या कैसे आपको करना है, और मुझसे मिलकर सारी चीज़ों को कैसे आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं।
दोस्तों, फ्री की चीज़ की ना कोई वैल्यू नहीं होती, क्योंकि ये वीडियो आप फ्री में देख रहे हैं इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि अरे यार कर लेंगे जब करेंगे। यही बात अगर दो लाख रुपए खर्च करके आपने की होती तो शायद आपको वैल्यू ज़्यादा लगती। तो आप पेड कंसल्टिंग भी ले सकते हैं, मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।